ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कर्क राशि वालों का आने वाला दो दिन यानी कि 16 मार्च एवं 17 मार्च का दिन कैसा बीतेगा। आने वाले दो दिनों में कर्क राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले दो दिनों में आपका आर्थिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ था, कहीं फंसा हुआ था, तो आने वाले समय में अपने रुके हुए धन को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि आपके आर्थिक जीवन के लिए यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके व्यक्तिगत मोर्चे पे कोई बड़ी चीज़ होने वाली है जो आपके एवं आपके परिवार के लिए खुशी एवं उल्लास लेकर आएगा, जिसके कारण आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है।
मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो मुलाकात में आपको अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका की पसंद, उनके नापसंद पे आपको ध्यान देना होगा। जो उन्हें पसंद हो आपको वही करना चाहिए। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके प्रेम संबंध में परेशानी का सामना आपको अवश्य करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है वन यानी कि एक। आपके लिए भाग्यशाली रंग है पारदर्शी एवं गुलाबी। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको अपने इष्ट देव की पूजा करनी चाहिए। अपने पूजा पाठ से अपने इष्ट देव को आपको खुश करना चाहिए। अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।